पहले राजयत में हुआ कर दे थे और ए आयम से चुनाव लेड़े जोकी हाट से फिर वापिस राजयत में आ गया है क्या कहेंगे आप इसमें कोई सक नहीं है वो हमारे परिवार के सदस थे राष्टे जनतादल के वो सच्चे और इमानदास शिफाई थे घर में कुछ मनमटाव हुआ था जिसके कारण वो एमाई में सामिल हो गए जब उनको एशास हुआ कि हमारा जो घर है वो मेरा सच्चा और मेरा जो इस्टेंट है वो मेरे घर से हमको प्राप्त हुआ इसलिए रात का भूला सबेरे अगर वो अपने घर वापस आ गए है तो यह से काफी हमें खुसी है बलकि राष्ट्य जनतादल को अपने एक मजबूस सिफाई पर गर्ब है कि उनकी वापसी के लिए हम राष्ट्य जनतादल की और से राष्ट्य जनतादल सर्परिवार की से जोकी हार्ट विधायक एवं अन एमाई के तमाम सम्मानित विधायक जो राष्टिय जनता दल में शामिल हुए हैं उन तमाम सम्मानित विधायकों को अपने घर वापसी के लिए अपने दिल से और हिर्दे से मुबारक बाद हम पेस करते हैं कि उनके वापसी से राष्ट्य जनतादल काफी मजबूत होंगे और जो विरोधी ताकत थे उनके मुपर करारा तमाचा है और हम तमाम विधायकों को पुना एक बार अपने दिल की गहराईयों से मुबारग बात पेस्ट करते हैं जय राष्ट्य जनतादल राज़त जिन्दाबाद महमत कमाले हक जिलाव पाद्यक्च राष्ट्य जनतादल अदर दिया दिखे टिकट काटा तेजश्वी जादब यहां पर तो एंट्रेम में टिकट काटा और हम लोग को भी समझ में नाया कि उसका सदस्य रहके भी उसको टिकट नहीं मिला हम लोग तो पूरा वहां पर तो मिश्ट्रेक हुआ उसके बाद फिर जब समर्थन जनता का प्यार मिला स्थानवाज जालम के साथ तो तेजश्वी जादब को भी साथ एहसास हुआ कि हमक तो एक सिफाई मजबूस सिफाई को छोड़ दिये हम उसको भी कमी खेलने लगा तो फिर वापसी घर वापसी हुआ है उसका आज सानवाज अलब में के ले ही नहीं बलके अगर गये हैं वो तो चार विधाय को लेके गये हैं वो सिमांचल का गांधी का कहलाते थे उसको वा थे करता हमिल के सब आज यह अर्हम आज जनता का पार समर्टक है उसके साथ भूश मोहमद मुदस्सीर अलम के समय में राजद ने सानवाज अलम का टिकट कट लिया था सब्सक्राइब नहीं नहीं सामिल हो गया है क्या कहेंगे लग रहा उस दिन में और आए ऑस दिन में क् सांषफ और अबेटर हैं जो आप बशस्वाश की जीट के आए अब इस वक्त जू आम लोग बोल हैं कि जो राज़त vaati поastu अभी जो यूपी चुनाओं और बंगाल चुनाओं को देखते हुए और देश हित देश हित और बिहार हित के लिए सेकुलर पाटी को मजबूत करना था इसलिए और जद सीमांचल की जनता की मांग थी जिसके लिए मन्य विधायक जो किया चानवाजाला अपना काडिये करता से और जो भी उनके आदम से यह किये मन्थन कि उसके बाद निर्ने लिया गया कि राज़त जोना चाहिए राज़त में लंबा भविस्टा है इसलिए ज्वाणिंग किया बहुत अच्छा कम राज़त क्या कहेंगे जब टिकट कटा था उस वक्त तो बहुत गलत फैसला था सानवाज आलम का जो भी करता है उसका खुद का कोई पाटी का नहीं है सानवाज आलम साब जो इस्टेबली है हम लोग खुद उसको कहें हैं कि आप लोग आरज़ेडी में चले जाए एम आएम का कोई फ्यूचर नहीं है और देश दुनियों का बहुत हालात खड़ाव है इसके वज़े से हम लोग विधायक जी पर प्रेशर बनाए और विधायक जी खुद गए हम लोगे मर्जी से ग परता है सानवाज आलम बहुत अच्छा इस्टेबली हम लोग को बहुत कुछी हो रहा है और इंशालला बहुत आगे तरकी करेंगे सानवाज आलम साभ और तेजस्वी आदब को भी सोचना चाहिए कि सानवाज आलम साहिब ने बहुत बड़ा कुर्बोन ही लिए हैं और उ इंशालला वो मन समन खुद बना लेंगे उसके अंदर में वे क्वालिटी है वह चीज हम देखे हैं कल सानवाज आलम को कोई पहचान नहीं रहा था आज खेड़ में सानवाज आलम को पुड़ा बिहार में जौन रहा है तसलीम उद्दीन का एक ब्रॉंड है और बहुत मुबारण वह और ते में भी में मुबार्ण आपको लूगको बहुत खुछिए अक सानवन खीज cabin में जा रहा हैं के सानवाज ले अगया थे, सानुबाइब साहब राज़त को आगे बढ़ाएंगे सानुबाइब साहब फिर राज़त के उमिद्वार बन करके जो किहार से विधायक ने क्या नमान राज़ता है राज़त निदौ में अधाय करता है सानवा यह सहाथ रहें को राज़ते哈哈哈 करेंगे महम्मद राजीब